एलो फ्रेंड्स जेसिक रश्ना, वेल्कम टो कुष्टी शिंगार, आज हम बनाएंगे ठाकोर जी के लिए पतंग, अभी उत्रान कात्यों हरा रहा है, इसलिए मैंने ये जीको मोती में पतंग बनाई है, अब हम पतंग बनाना स्टार्ट करते हैं, पतंग बनाने के लिए हमें चाहिए जेको मोती, वाइट, ब्लू और रेड कलर के निदल और धागा, अब हम पतंग बनाना स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले हमें तीन वाइट मोती और एक रेड मोती लेना है, इस तरह चार मोती, तीन वाइट और एक रेड और ये तीन मोती में से रेटन, और इस वाइट मोती में से भी निदल, इस तरह चार मोती में से हमें रेटन लेना है, अब एक वाइट, रेड और वाइट, अब तीन मोती और रेड मोती में से निदल, फिर वाइट मोती में से और रेड मोती में से निदल, अब इस तरह वाइट, रेड और वाइट मोती में से निदल, अब वाइट और रेड ये दोनों मोती में से निदल, इस तरह हमें एक लाइट बनाने है, तीन मोती लेके, इस तरह हमें एक लाइट रेड रेड करने हैं, ये रेड मोती हमें सोला बाल लेने हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोज़ा, पंदरा और सोला, और हमारा लास्ट में रेड में धागा होगा, अब हमें तीन, वाइट, एक ब्लू, रेड और एक ब्लू, और फिर तीन, वाइट, इस तरह बिर्च लेने हैं, और इस रेड में से निदल, इस तरह, और यहाँ पर वाइट मोती में से, अब एक वाइट मोती, और यह वाइट मोती हैं, उस में से निदल, फिर एक वाइट मोती, और वाइट मोती में से निदल, फिर वाइट मोती में से निदल, अब हमें हर बार एक एक मोती लेना है, तिन मोती हमने लिए, अब एक ब्लू, और वाइट मोती में से निदल, और फिर वाइट मोती, एक वाइट मोती लेके हमें इस लैन में फिर एक वाइट, फिर एक वाइट, फिर एक वाइट, इस तरह बीच-बीच में हम एक एक वाइट मोती इस तरह हमें छे वाइट मोती लिए बीच-बीच में अब एक ब्लू फिर एक वाइट फिर एक वाइट फिर एक वाइट इक वाइक और यह पहले जो लिया था उसमें से अब यहां से रिटन नीडल है उसमें से नहीं उसके आगे के मोटी में से रिटन एक वाइक मोटी और यह वाइक मोटी छोड़के इस वाइक मोटी में से दूसरा रिट है वहाँ पे जो वाइक मोटी है उसमें से निडल फिर एक वाइप और एक वाइट मोटी अब एक ब्लू और ब्लू मोटी में से निडल फिर एक ब्लू और वाइट मोटी में से निडल अब एक वाइट फिर एक वाइट फिर एक वाइट एक मोटी छोड़के एक वाइट मोटी एक वाइट मोटी फिर और यह अब यहाँ पे ब्लू मोटी और ब्लू में से निडल फिर एक ब्लू थिर एक ब्लू वाइट फिर एक वाइट अब यहां से डिमिलने अब यहाँ से रितन् अब एक वाइड और यहां पर फिर एक वाइड और एक जेर अब वाइड फिर एक वाइड फिर एक वाइड आप उय पैल आएड आप वाइड फिर एक वाइड वाइड वियुअ अब ब्लू में सी नीडल अप्रेड ब्लू में से नीडल फिर वाइड वाइड दू है वाइड वाइट इस तरह फिर एक वाइट और यहाँ पे लास्ट में से और अब यहाँ से हमें रिटन इस में से लेना है जो हमने अभी लिया फिर एक वाइट और रिटन इस तरह हमें लेना है फिर एक वाइट और रिटन अब एक ब्लू और रेद में से निडल फिर एक वाइट सोरी ब्लू और वाइक में से निडल गयए रिट में से लुद penn में से निडल वाइट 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 और वाइट एक ब्लू और रेड में से फिर एक ब्लू और वाइट में से फिर एक वाइट और यहां से हमें रिटन लेना ही इस तरह अब एक वाइट और वाइट में से ब्लू में से फिर एक ब्लू और ब्लू में से निडर और वाइट फिर वाइट वाइट इस तरह फिर वाइट एक वाइट फिर एक वाइट फिर एक वाइट ब्लू में सेनिडर एक ब्लू और ब्लू में सेनिडर हर बार हमें इस तरह से धागे को टाइट रखना है इससे अमारा फिनिशिंग अच्छा रहेगा और यहाँ पर लास्ट मोचे में से अब रिटर्ण एक वाइट और वाइट में सेनिडर फिर एक वाइट और ब्लू में सेनिडर फिर एक वाइट और वाइट मेसे निडल, फिर एक वाइट और वाइट मेसे निडल, एक वाइट और वाइट मेसे निडल, दो बार वाइट लेके अबेक ब्लू और वाइट मेसे निडल, फिर एक बार वाइट और वाइट और वाइट और ब्लू मेसे निडल, यहां हमें बू मेंसे निडल लेकर फिर एक दो और तीम वाइट मौती लेने के फिर एक ब्लू और एक दो और तीम वाइट अब एक वाइट और लास्ट मेंसे फिर यहां से रिटन एक वाइट और वाइट में से निडल फिर एक वाइट फिर एक वाइट अब एक ब्लू और ब्लू में से निडल फिर एक ब्लू और वाइट में से निडल एक वाइट और वाइट में से निडल एक वाइट, फिर एक वाइट, फिर एक वाइट और यहां से रिटन, एक वाइट, फिर एक वाइट, इसे एक मोटी वर्क भी कहते हैं, ब्लू में से निडल, अब एक रेड और ब्लू में से निडल, फिर एक वाइट, वाइट में से निडल, फिर एक वाइट, वाइट में से निडल, एक वाइट लेके यहां से एक वाइट मोटी लेना है, एक वाइख ब्लु और एक लाड मेसे निडल फिर हेम ब्लु और वाट मेस निडल फिर एक वाइट, एक वाइट, एक वाइट, और यहां से रिटन, अब रिटन, एक वाइट, फिर एक वाइट, एक वाइट, ब्लू में से, फिर एक ब्लू, और ब्लू में से, एक वाइट, एक वाइट, और लास्ट में से, अब यहां से हमें रिटन लेना है, फिर एक वाइट, एक वाइट, और ब्लू में से, फिर एक वाइट, और वाइट में से, फिर एक वाइट, और यहां से, रिटन, एक वाइट, और वाइट में से, फिर एक वाइट, एक वाइट, एक वाइट मोती, और यहां से, रिटन, एक वाइट मोती, एक वाइट, फिर एक वाइट, अभी यहां से, रिटन, फिर एक वाइट, एक वाइट, और यहां से रिटन और लास्ट एक वाइट मोटी और यहां से इस वाइट मोटी में से निडल अब तीन वाइट एक ब्लू एक रेड एक ब्लू और फिर तीन वाइट मोटी और यहां से उसी मोटी में से हमें निडल लेनी है इस तरफ और अब यहां पे गाठ लगानी है इस तरफ और थागे को कट कर देना है यहां यहां यह हमारे पतंग का एक पार्ट बन के रेडी हो गया सेम हमें इसी तरफ इस साइट भी स्टार्ट करना है यहां से स्टार्ट करना है यहां से और एक मोटी लेके फिर रिटर्न यहां तक कंप्लेट करना है और लास्ट में हमें यह भी बनाना है सेम इसी तरफ इस साइट भी डेडी करना है इससे हमें ऐसे करके यहां से निडल को इस मोटी में से स्टार्ट करना है एक वाइट मोटी इस तरह हमें इस साइट पूरी कंप्लेट करना है फिर एक वाइट मोटी फिर एक वाइट मोटी और यहां पे ब्लू मोटी है इस तरह यहां पे ब्लू मोटी फिर एक वाइट मोटी इस तरह हम देख सकते हैं और अगर आपको यह से समझ नहीं आता है तो यह वीडियो आप यहां से स्टार्टिंग से फिर से देख कर भी यह पार्ट बना सकते हैं देखिए यह हमारे पतंग की दोनों साइट रेडी हो गई सेम अब हमें हमारी निडल लाष्ट में यहां इस वाइट मोती में है इसको हमें यहां पिछे की और से लेके इस मोती में से फिर इस मोती में से उसी मोती में से लेना है अब ब्लू, रेड, ब्लू रेड, ब्लू बेड़ बेड़ दो इस तरह हमें 10 मोती ब्लू और 8 मोती डेड़ लेने हैं फिर हमें यहाँ पर एक दो और तीसरा डेड़ है उसमें से निडल लेनी है इस तरफ और फिर इसी तरह हमें बिट्स लेने हैं पहले ब्लू से स्टार्ट करके रेड ब्लू दस और रेड आठ इस तरह इस सैट भी हमें सेम बिट्स लेने ही और यहाँ पर यह जो वाइट मोती है उसमें से मिले ना है इस तरह यह हमारा पतंग रेड़ी हो गया हमारी पतंग यह काइट बनके रेड़ी है यह जिको मोती की है आप भी अपने ठाकोरजी के लिए अवश्य बनाए और मुझे कमेंट करें आपको एक एसी लगे जैशिक रशना